उत्तर पूर्वी दिल्ली में हालाद बत्तर होते जा रहे हैं नागरिता संसोतन कानून के मुद्धे पर यहां लगातार तीसरे दिन हुई हिंचा दो समुदायों के बीच तनाव में बदल गई दबंगईयों ने मंगलवार को मोजपूर, भजनपुरा, ब्रहमपूरी और गोलखपूरी इलाके में पत्तराव किया मोजपूर मेट्रो स्टेशन के पास दो गूटों में हुई जड़ब के दुरान गोलिया चली जाफराबाद में पुलिस को फाइरिंग करनी पड़ी बाद में करावल नगर रोडस थी, चांद बाग में हाला तब भी गड़ गए जब उपदर्वियों ने पत्तराव शुरू कर दिया, करीब चार घंटे तक यहां पत्तराव होता रहा कई दुकानों में आग लगा दी गई, बड़ी तादाद में मुझूद पत्तरवाजों को रोकने के लिए शुरुआत में महस बीस पुलिस कर्मी मुझूद थे, बाद में मौके पर पुलिस के कई टुकिडिया पहुँची शाम साड़े शाय बजे एक पक्स के उपडरिवियों को तितर बितर करने के लिए पुलिस ने पेपर सेल और आसू गैस के गोले दागी इसके बाद दूसरे पक्स ने पत्तरवाजी सुरू कर दी चान बाग में पुरे चार घंटे के बाद पत्तरवाजी रोगी SSB, RAF और दिल्ली पुलिस की कमबाइन यूनिट मोके पर पहुँचने के बाद दोनों पक्स पीछे हटे इलाके में हालत अभी भी तनाव पूर्ण बने हुए हैं जाफराबाद पूर मोजफूर इलाके में सुमवार को हिंचक जड़ब के बाद मृत्यकों की संखा बढ़कर 11 हो गई है सुमवार को 5 और मंगलवार को 6 लोगों की मोथ हुई 150 लोग जखमी है हैड कॉंस्टेबल रतनलाल की सुमवार को मोथ हो गई थी पहले ये बताया गया थे कि सिर पर पथर लगने से उनकी मोथ हुई है लेकिन मंगलवार को ओटस पे रिपोर्ट सामने आई जिसमें खुलासा हुआ कि रतनलाल को कंधे पर गोली लगी थी और इसी से उनकी जान गई जिसमें खुलासा हुआ जिसमें खुलासा हुआ हुआ है